मैं खबर सिंग लेकर आया हूँ एक बहुती बड़ी खबर जो की है पियंका रड़ी के मामले में एक बहुती बड़ी खबर आ रही है तो आईया को पूरी खबर विस्तार से बताते हैं उससे पहले यार प्लीज दिल से दर्खासत है कि इस बड़ी खबर को अपने वाटसेप, इस्ट्रिगाम, फेस्बूक यार हर जगा पे हर जगा के आपको वीडियो को फैला देना, शियर कर देना ताकि लोग ये भी जान सकें कि आकर इस मामले ने नया मोल ले लिया है और दूसरा चैनल को इसी वक्त करते चलो सब्सक्राइब ताज़ा खबरों को सबसे पहले और सबसे साटीक जानने के लिए बात करते हैं बड़ी अपडिट के बारे में जहां पर दो दिन पहले हैदराबाद में जो कुछ भी हुआ था वो सब आपके सामने हैं बड़ी बात इसमें से ये है कि एक नया मामला जूड़ चुका है इस केस में यानि कि जो चार आरोपी थे वो चारो के चारो गिरफतार हो चुके हैं जो कि पुलिस के लिए बहुती बड़ी कामियाबी मिली है साथी साथ अब जनता डिमांड ये कर रही है कि उन चारो को फांसी से कम की सजा नहीं होनी चाहिए और वहीं दूसरी और आपका क्या खयाल है अगर आप भी चाहते हैं कि उन सब को लटक जाना चाहिए तो शेकर दो वीडियो को ताकि इनसाब भी मिल सके अब बात करते हैं कि नया मामला क्या है तो जहां पर जब प्रियंकर रेड़ी को जिस वक्त जलाया गया था जयता कि आपको याद होगा कि प्रियंकर रेड़ी की स्कूर्टी जहां पर खराब हो गई थी वहाँ पर वह आस्पाद पंच्चा की दुकान भी देख रहे थी लेकिन उनको पंच्चा की दुकान नहीं मिलती है और वो अपनी बेहन को फोन करती है तो उनके भाई और उनके बेहन उस वक्त जब वहां पे पहुंसी है प्रियंकर एड़ी को लेने के लिए तो वहां प्रियंकर एड़ी मौजूद नहीं रहती है अब बात यह है कि कुछ लोग आते हैं प्रियंकर एड़ी को लेके चले जाते है साथ ही साथ जब प्यांकर एड़ी को जलाय जा रहा होता है तो वो हल्प हल्प चिला रही होती है तब ही रोजा नाम की लड़की ध्यान दीजेगा यही है नया मामला तब रोजा नाम की लड़की प्यांकर एड़ी को बचाने के लिए जाती है और नतीजा किया रहा कि वो लोग जो चारो लोग मौम्मद पाशा की जो गैंग है वो चारो लोग रोजा को भी वही जला देते हैं और नतीजा ये रहा कि आज प्यांकर एड़ी के साथ रोजा भी नहीं मिल सकी है और वो सब भी हम सब को छोड़के चली गई है तो जादा से जादा वीडियो को याज शिये करते को ताकि उनसा को फांसी मिल सके